देखिए, आपने फंड्स के टाइप सुने होंगे, large cap, mid cap, small cap, अलग अलग तरह के फंड्स का आप लोगों ने सुना होगा नाम। एक और फंड होता है फ्लेक्सी कैप के नाम से, FLEXI CAP Fund जिसको हम बोलते हैं। अब देखिए FLEXI CAP Fund होता क्या है? FLEXI CAP Fund बेसिकली वो फंड होते हैं जिसमें फंड मैनेजर्स क्या करते हैं कि time to time allocation change करते रहते हैं। अब देखिए, जब मार्केट्स का साइकिल ख़राब चल रहा होता है तो उस समय क्या होता है कि उस समय आपके जो स्टॉक्स अच्छा परफॉर्म कर रहे होते हैं वो होते हैं लार्ज कैप वाले, क्योंकि वो टूटते ज़्यादा नहीं है। सिमिलरली मार्केट का सिचुएशन जब अच्छा चल रहा होता है, जैसे अभी कुछ दिन पहले चल रहा था, तो मिड कैप स्मॉल कैप अच्छी रैली करते हैं। कंपेरेटिवली आपका ये जो रहता है आपका लार्ज कैप वो उतना मूव नहीं करता है, राइट। तो यही होता है बेसिकली FLEXI CAP Fund, जिसमें फंड मैनेजर के पास एक ऑप्शन रहता है कि वो जब चाहे तब अपना चेंज कर सकता है अपना investment strategy and market situation के हिसाब से उसको पैसे लार्ज कैप में रखने हैं या स्मॉल कैप में रखने हैं वो डिसाइड कर सकता है। एंड कोशिश करता है वो कि ओवरऑल ऑप्टिमाइज करके मार्केट में रिटर्न जनरेट करके दें। अब देखिए, बात बस वही आती है कि फिर अगर हमको करना भी है अगर इन्वेस्टमेंट, तो फिर हम किस तरह के FLEXI CAP Funds में कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप ऑप्शन खोजने जाएंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। तो मैं अभी ना आपको बेसिकली बताना चाह रहा हूँ कि देखिए अभी एक न्यू फंड ऑफर आ रहा है आपका, ठीक है, एक अपना न्यू न्यू फंड ऑफर आ रहा है HDFC Life के तरफ से। इसमें बहुत सारे एडिशनल बेनिफिट्स भी आपको मिलेंगे जो मैं आपको डिटेल अभी बताता हूँ। तो ये न्यू फंड लॉन्च हो रहा है, ये आपका tenth of sorry twelve sorry rather ये चालू हो चुका है इसका इन्वेस्टमेंट्स अभी। और जब हम लोग ये वीडियो पब्लिश कर रहे हैं उस समय इसका इन्वेस्टमेंट चल ही रहा है, ट्वेल्थ से ट्वेंटी फिफ्थ तक टाइम है, तो अभी आपके पास दस दिन टाइम है, आप इसमें चाहे तो देख सकते हैं। इसका बेसिक डिटेल्स आपको ये रहेगा कि जो भी FLEXI CAP Funds रहे हैं ऑन एन एवरेज ये हमेशा बैलेंस करके रिटर्न जनरेट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। और उसमें उसके बाद अगर आप देखोगे तो आपको बहुत सारे इसमें ऑप्शंस मिलेंगे, इसमें एडेप्टेबिलिटी का है, फिर क्या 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 इसमें फीचर्स है, प्लस इसमें दो तीन आपको एडिशनल फीचर्स मिल रहे हैं। पहला चीज़ क्या मिल रहा है, कैपिटल गारंटी मिल रही है, यानी कि मान लीजिए हो सकता है कि आप तो इन्वेस्टमेंट दस साल पंद्रह साल के लिए कर रहे हैं, क्योंकि ये लॉन्ग ड्यूरेशन इन्वेस्टमेंट है, तो आप इतने सालों के लिए जब कर रहे होंगे तो उसमें हो सकता है कि मार्केट में फ्लक्चुएशन हो, हो सकता है मार्केट अच्छा ना भी करें, तो एटलीस्ट ये आपको कैपिटल की गारंटी देते हैं। प्लस इसमें आप टैक्स सेविंग कर सकते हो। और उसके बाद क्या है कि ये जो कंपनी है 2.5 लाख करोड़ HDFC Life के एसेट अंडर मैनेजमेंट है, मार्केट के लिंक्स रिटर्न्स आपको मिलते हैं। प्लस जिस दिन से आप स्टार्ट करोगे इसमें, मतलब जिस दिन आपने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया, तो जो भी आपका मंथली जो भी अमाउंट आप स्टार्ट कर रहे हो, आप तीन हज़ार कर रहे हो, आप पाँच हज़ार कर रहे हो, जो भी कर रहे हो, उसका वन ट्वेंटी टाइम्स आपको फर्स्ट डे से ही एक इंश्योरेंस कवर मिलने लग जाता है। प्लस एच डी एफ सी का आपका सॉल्वेंसी रेशियो भी बहुत अच्छा है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी दिक्कत नहीं है कि दस साल बाद क्या होगा, पंद्रह साल बाद क्या होगा, क्योंकि कंपनी बड़ी है एंड उसका रिटर्न वगैरह भी अच्छा है। प्लस इसमें कैसा है कि आप अपना आ, मतलब अपना एलोकेशन आपके हिसाब से अपना कर सकते हो और इसमें इन्वेस्टमेंट का बहुत छोटा अमाउंट से भी आप हज़ार रुपये से भी स्टार्ट कर सकते हो। ऑल्दो मैं यही सजेस्ट करता हूँ कि एक थोड़ा बहुत ठीक ठाक सम से करना चाहिए, सो that क्या हो कि एटलीस्ट एक डिसेंट कॉर्पस तैयार हो सके मार्केट में, क्योंकि बहुत छोटे सम से करेंगे ना तो कॉर्पस क्या तैयार होगा, राइट। क्योंकि दस साल पंद्रह साल का इन्वेस्टमेंट प्लान के हिसाब से अगर सोच रहे हैं तो उस हिसाब से अभी इन लोगों ने ना एक कैलकुलेशन दे के रखा है। मान लीजिए इन लोगों ने कैलकुलेशन दे के रखा है दस हज़ार के ऊपर, आप इसको हज़ार कर लो, आप इसको दो हज़ार कर लो, वो आपके ऊपर है। तो ये दस साल तक आप अगर इन्वेस्ट करते हो तो ये बारह लाख रुपए आपके खुद के इन्वेस्टेड होते हैं। अगर आप हज़ार रुपये करके करते हो तो वन पॉइंट टू लाख इन्वेस्टेड रहेंगे। और अगर एवरेज रिटर्न के हिसाब से, प्रीवियस ईयर्स के रिटर्न के हिसाब से अगर देखेंगे तो बीस साल के बाद आपको मान लीजिए आप दस साल इसको छोड़ भी देते हैं तो एक अच्छा खासा आपको लमसम पे आउट मिल सकता है। वो आपको डिपेंड करता है आप कितना इन्वेस्टमेंट करते हैं एंड उसके बाद कितने दिन तक आप इन्वेस्टमेंट इसमें रहने देते हैं, क्योंकि जितना दिन तक आपका इन्वेस्टेड रहता है मार्केट में पैसा, उतना ज़्यादा रिटर्न का एक्सपेक्टेशन रहता है। तो ये सब बहुत सारे फीचर्स हैं। प्लस ये जो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ूंगा, अगर आप इससे करते हैं ना तो इसमें कोई कमीशन नहीं लगना है। लाइफ कवर जैसा मैंने बताया वन ट्वेंटी टाइम्स का आपको मिल ही जाएगा। प्लस आप चाहें तो बाद में स्विच भी कर सकते हैं और प्री मेच्योर विड्रॉल भी पाँच साल के बाद आप कर सकते हैं, आपके ऊपर है अगर आपको करना रहे तो। ऑल्दो जो लॉन्ग टर्म वेल्थ बनाने के लिए यही चीज़ है। प्लस पॉलिसी बाज़ार का जो लिंक मैं छोड़ूंगा उसमें क्या क्या एडवांटेज है कि पॉलिसी बाज़ार एच डी एफ सी का एक सर्टिफाइड पार्टनर है, तो क्लेम सेटलमेंट वगैरह में ये सब में भी आपको थोड़ा सा हेल्प मिलता है। और मिनिमम एज मैक्सिमम एज आपको दिया हुआ है, आप उस हिसाब से प्लान कर लीजिएगा और इन्वेस्टमेंट अमाउंट्स वगैरह देख लीजिए। एंड जिस हिसाब से आपको करना है, आपको वन टाइम पेमेंट करना है या रेगुलर पे करना है, आप उस हिसाब से देख सकते हैं। एंड इसको ट्राई करके देखिए। इसमें एडिशनल फीचर्स जैसे टैक्स सेविंग वगैरह सब कुछ का कॉम्बिनेशन है, तो अगर आपके टैक्स सेविंग नहीं होके रखा है तो आप उस हिसाब से भी प्लान कर लीजिएगा। और टैक्स सेविंग अगर कॉम्बिनेशन मिल रहा है तो बहुत अच्छा है। प्लस हिस्टोरिकली रिटर्न्स अच्छे देखे गए हैं इस तरह के फंड्स के। प्लस इस प्लान में अगर एनआरआई इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते हैं ना तो वो कितना भी फंड चाहे तो इन्वेस्ट कर सकते हैं एंड मान और इंडिया की ग्रोथ स्टोरी में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एंड इन फ्यूचर अगर उनको रिटायरमेंट इंडिया में करना हो तो वो भी वो प्लान कर सकते हैं। मान लीजिए अठारह हज़ार महीना कोई जमा करता है तो उसका कॉर्पस ढाई तीन करोड़ तक हो जाएगा उसके रिटायरमेंट के टाइम तक, तो वो उस हिसाब से इंडिया में रिटायरमेंट प्लानिंग भी कर सकता है। इस फंड में इंडिया में अच्छे से रिटायरमेंट हो जाएगी, तो वो भी कोई देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा एंड डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक रहेगा, चेक आउट चेकआउट जरूर कर लीजिएगा।